टिम बर्टन की wednesday सीरीज ने आते ही netflix पे स्ट्रेंजर थिंग्स 4 के व्यूअरशिप रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। यह शो 1991 में आई the Adams family और सीक्वल एडम्स फैमिली वैल्यू का स्पिन ऑफ है। क्रिटिक्स से इस शो को जनरली फेवरेबल रिव्यू ही मिले हैं, बट शो यंग ऑडियंस के साथ साथ 1991 के मूवी फैंस को भी काफी पसंद आ रहा है। शो में jenna ortega ने wednesday एडम का लीड रोल प्ले किया है। शो के लेजेंडरी कास्ट में कैथरीन जेटा जोन्स, ग्वेंडोलिन क्रिस्टी और क्रिस्टीना रिची भी शामिल है। Before we start, don't forget to subscribe our channel. Let's begin. Episode 1। जब wednesday के भाई को कुछ बुली लॉकर में बंद कर देते हैं तो उनसे बदला लेने के लिए wednesday उनके स्विमिंग पूल में पिराना डाल देती है। ऐसा करने के लिए उसे स्कूल से निकाल दिया जाता है। उसके पेरेंट्स मॉर्टिशिया एंड गोमेज उसे Nevermore Academy में एडमिट करते हैं, जिसमें वो खुद भी पढ़ चुके हैं। Nevermore Academy wednesday जैसे ही आउटकास्ट के लिए बना हुआ है, जिसमें वेयरवुल्फ, वैम्पायर्स और, और भी कई तरह के सुपरनैचुरल क्रिएचर्स एक साथ पढ़ते हैं। wednesday के पेरेंट्स उसके ऊपर वॉच ओवर करने के लिए थिंग, जो कि एक लिविंग हैंड है, उसे भेजते हैं। रूममेट enid, जो कि खुद एक वेयरवुल्फ है, wednesday को स्कूल का टूर कराती है। Nevermore के पास ही एक हाइकर को कोई अननोन क्रिएचर मार देता है। sheriff गैल्पिन उसी की खोज कर रहे हैं। उसी रात मिस मर्लिन थॉर्नहिल, जो कि एक बॉटनी टीचर होने के साथ साथ wednesday के डॉर्म की डॉर्म मॉम है, उसे Nevermore के रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में बताती है। वैसे तो wednesday काफी इमोशनलेस है और लोगों से सही तरीके से इंटरेक्ट नहीं करती है। हमेशा सभी के कमेंट्स का सैवेज रिप्लाई उसके पास तैयार रहता है। sheriff गैल्फिन के बेटे टाइलर के साथ उसकी फ्रेंडशिप हो जाती है। wednesday के पास एक साइकिक एबिलिटी है जो उसे अपने मदर से विरासत में मिली है। उसे एक विजन आता है कि एक स्टूडेंट रोवन, जिसे उसने अर्लियर बियांका के बुलिंग से बचाया था, मरने वाला है। wednesday टाइलर को Nevermore से निकलने के लिए मदद करने के लिए कहता है। रोवन पहले तो wednesday को मारने की कोशिश करता है क्योंकि उसे एक पेंटिंग मिली है जिसमें wednesday स्कूल को तबाह कर रही है, लेकिन बाद में वो मॉन्स्टर रोवन को मार देता है। wednesday एक sheriff गैल्फिन को यह बताती है कि रोवन को एक मॉन्स्टर ने मारा है, लेकिन तभी रोवन वहां आ जाता है। प्रिंसिपल वीम्स रोवन को बिना किसी कारण के स्कूल से एक्सपेल कर देती है। थिंग रोवन का पीछा करता है और देखता है कि प्रिंसिपल वीम्स प्रिंसिपल वीम्स जो कि एक शेप शिफ्टर है, रोवन का शेप लेके वहां पे आई हुई थी। wednesday को अभी भी लगता है कि रोवन डेड है और वीम्स उसके मर्डर को छुपाना चाहती है। wednesday के और भी कई विजन्स आते हैं। रोवन का विजन उसे सीक्रेट लाइब्रेरी में एक सीक्रेट सोसाइटी को डिस्कवर करने में लीड करती है, जिसमें एक समय उसके पेरेंट्स भी शामिल थे। wednesday को वहां कैप्टिव कर लिया जाता है। बियांका जेवियर और, और भी दूसरे पॉपुलर स्टूडेंट ने नाइट शेड सोसाइटी को सीक्रेट लाइब्रेरी में फिर से रिलॉन्च किया है। जेवियर wednesday को सोसाइटी ज्वाइन करने के लिए कहता है, लेकिन वो मना कर देती है। लाइब्रेरी में मिले एक बुक में एक ड्राइंग उसे लोकल फेयर एग्जीबिशन में लीड करता है। एग्जीबिशन में wednesday एक लड़की की पेंटिंग को नोटिस करती है जो उसकी विजन में आई थी। वो लड़की wednesday की एंसेस्टर गुडी एडम्स है। wednesday उस पेंटिंग के रियल लोकेशन पे जाती है जहां उसे एक और विजन आता है जिसमें Nevermore टाउन के फाउंडर जोसेफ क्रैकस्टोन ने सभी मिसफिट्स को मारने के लिए वहां बंद करके रखा था, लेकिन गुडी वहां से बच के निकल जाती है। wednesday को वो मॉन्स्टर दिखता है और वहां मिले पैरों के निशान से उसे पता चलता है कि मॉन्स्टर एक ह्यूमन है। लेटर ऑन मॉन्स्टर एक होमलेस आदमी को मार देता है, जिससे पुलिस को एक कैमरे में मॉन्स्टर का फोटो मिलता है। wednesday छुप के मॉर्ग में जाती है जहां उसे पता चलता है कि मॉन्स्टर के सभी विक्टिम्स का कोई ना कोई बॉडी पार्ट मिसिंग है। सभी स्टूडेंट रेव एंड डांस के लिए एक्साइटेड है। जेवियर अपने गले पर लगे क्लॉ मास्क को छुपाने की कोशिश करता है। wednesday उसका पीछा करते हुए उसके सीक्रेट आर्ट स्टूडियो में पहुंचती है जहां उसे कई सारे मॉन्स्टर की ड्राइंग मिलती है।
जिसे उसे लगता है कि जेवियर ही किलर है। एनिड और लूकस साथ में डांस कर रहे होते हैं। Wednesday भी अपने बी कीपिंग सोसाइटी के फ्रेंड यूजिन को डिच करके टाइलर के साथ डांस पर चली जाती है। यहाँ हम Wednesday के एक unique and now quite famous dance sequence को देखते हैं। लूकस और उसके कुछ दोस्त एक प्रैंक करते हैं जिसमें सभी गेस्ट पर रेड पेंट की बारिश होती है, जो कि पहले ब्लड जैसा फील होता है। बी केव में यूजिन पे मॉन्स्टर अटैक करता है और कुछ एक्सप्लोजन होने से वो कोमा में चला जाता है। 32 इयर्स एगो wednesday का फादर गोमेज को गैरेट गेट्स को मारने के सस्पिशन में अरेस्ट किया गया था। प्रेजेंट टाइम में पेरेंट्स वीकेंड पर Wednesday के पेरेंट उससे मिलने आते हैं। Wednesday उनसे मर्डर के बारे में पूछती है। सिर्फ गैल्पिन को पता चलता है कि कोरोनर ने गैरेट गेट्स के फेक ऑटोप्सी रिपोर्ट बनाने के गिल्ट में सुसाइड कर लिया है। sheriff ये कंक्लूड करता है कि गोमेज गिल्टी है और उसे अरेस्ट कर लेता है। गोमेज Wednesday को बताता है कि गेट्स एक्सीडेंटली मारा गया था और मोर्टिसिया कन्फेस करती है कि उसे उसने मारा था। मोर्टिसिया और Wednesday गेट्स के ग्रेव को खोदते हैं और उन्हें पता चलता है कि मरने से पहले ही उसे पॉइजन दिया गया था। Wednesday को आई विजन से ये कंफर्म होता है कि गेट्स नेवरमोर के स्टूडेंट्स को पॉइजन देने वाला था। गोमेज से लड़ते वक्त एक्सीडेंटली वो खुद को ही पॉइजन कर लेता है। ये बात वो मेयर को बताता है जो कि खुद ये रिवील करता है गेट्स अपने फादर के मिसफिट्स के हेट के लिए पूरे स्कूल को पॉइजन देने वाला था और गोमेज को रिलीज करने का ऑर्डर देता है। वीएम्स भी एक्सेप्ट करती है कि उसने कंट्रोवर्सीज को छुपाने के लिए रोवन के रूप में सेफ शिफ्ट किया था। Wednesday अपने एंसेस्टर गुडी और दूसरे साइकिक को समन करने की कोशिश करती है to understand the more depth of her power. Wednesday के फ्रेंड उसे क्रैकस्टोन के क्रिप्ट में एक सरप्राइज बर्थडे पार्टी देते हैं। Wednesday को कुछ गेट्स के विजन आते हैं। जेवियर उन्हें बताता है कि वो ओल्ड गेट्स मैंशन है। मैंशन के लोकेशन पे जाने पे Wednesday वहाँ मेयर वॉकर को वहाँ से निकलते हुए देखती है। मेयर वॉकर शेरिफ को फोन पे बता रहा होता है कि उसने केस को क्रैक कर लिया है। तभी एक कार आके मेयर को कुचल देती है। स्कूल लॉकडाउन में चला जाता है। Wednesday एनिड और टाइलर के साथ छुप के मैंशन जाती है। वहाँ उन्हें वो कार और विक्टिम्स के मिसिंग पार्ट्स मिलते हैं। वहाँ उन्हें गेट्स के फैमिली और उनके सिस्टर लॉरेल गेट्स का पता चलता है, जो गैरेट गेट्स के डेथ के बाद ओवरसीज चली गई थी और वहाँ डूबने से उसकी मौत हो गई थी। तभी मॉन्स्टर के उन्हें वहाँ एम्बुश करने से उन्हें वहाँ से भागना पड़ता है। Wednesday सिर्फ गैल्पिन को वापस मैंशन में लाती है विक्टिम्स के बॉडी पार्ट को दिखाने के लिए, लेकिन अब वहाँ कुछ भी नहीं है। गैल्पिन उसे कर्फ्यू तोड़ने और टेलर को खतरे में डालने के लिए टेलर से दोबारा मिलने से मना करती है और इन्वेस्टिगेशन को भी बंद करने के लिए कहती है। प्रिंसिपल वीम्स उसे स्कूल से निकालने के बात करती है, पर फैमिली नेम्स की वजह से उसे एक और मौका देने को तैयार हो जाती है। एक्सीडेंट के बाद मेयर वॉकर कोमा में है, लेकिन एक मिस्टीरियस पर्सन आके उसके सपोर्ट सिस्टम को बंद कर देता है। सभी लोग मेयर के फ्यूनरल को अटेंड करते हैं। Wednesday को एक गेस्ट पर डाउट होता है और वो उसके पीछे जाती है, जो कि उसका अंकल फेस्टर निकलते हैं, जो उसे बताते हैं कि वो जिस मॉन्स्टर को ढूंढ रही है वो एक हाइड है। एक डायरी से उन्हें पता चलता है कि हाइड एक इंसान के अंदर छुपा होता है जो हाइप्नोसिस या किसी ट्रोमेटिक इवेंट से बाहर निकलता है और जो उसे बाहर निकालता है वो उसे कंट्रोल करता है। Wednesday को जेवियर पर शक होता है। टाइलर Wednesday को एक रोमांटिक डेट पे ले जाता है। जब वो वापस आते हैं तो उन्हें पता चलता है कि Wednesday के रूम में कोई घुस आया था और थिंग को भी अधमरे हालत में छोड़ दिया है। Wednesday के फ्रेंड थिंग्स को रिवाइव करते हैं। उन्हें गैरेट गेट की सिस्टर लॉरेल गेट्स के किलर होने का डाउट होता है, as she had motive to punish those who wronged her brother. Wednesday को लगता है कि डॉक्टर किनबॉट ही लॉरेल है, लेकिन वो मॉन्स्टर उसे भी मार देता है। Wednesday के कहने पे पुलिस जेवियर को अरेस्ट कर लेती है। Wednesday को लगता है कि मॉन्स्टर पकड़ा गया and Wednesday meets with Tyler and they kiss.
सडनली wednesday को विजन आता है कि टेलर ही मॉन्स्टर है। Wednesday और उसके फ्रेंड टेलर को जंगल में बुलाते हैं और वहां उसे किडनैप कर लेते हैं। टेलर से कन्फेशन लेने के लिए Wednesday उस पर टॉर्चर करती है, लेकिन उसके फ्रेंड्स इस मेथड से सहमत नहीं है और वो प्रिंसिपल वीम्स को इन्फॉर्म कर देते हैं। प्रिंसिपल वीम्स फिर पुलिस को इन्फॉर्म कर देती है। पुलिस Wednesday को अरेस्ट कर लेती है, लेकिन फिर उसे जाने देती है। वीम्स Wednesday को स्कूल से एक्सपेल कर देती है। अकेले में टेलर Wednesday को खुद के मॉन्स्टर होने का कन्फेस करता है। उधर हॉस्पिटल में यूजिन कोमा से निकल चुका है। स्कूल छोड़ के जाने से पहले Wednesday एक बार यूजिन से मिलने जाती है। यूजिन उसे बताता है कि केव में उसे कोई रेड बूट्स में दिखा था। इससे Wednesday को रियलाइज होता है कि उसकी botany teacher Miss Marilyn Thornhill ही लॉरेन गेट्स है। वीम्स टेलर का शेप लेके टॉर्नहिल से सब कुछ कन्फेस करा लेती है, लेकिन गेट्स प्रिंसिपल वीम्स को मार देती है और Wednesday को भी अनकॉन्शियस करके क्रैकस्टोन के क्रिप्ट में ले जाती है। गेट्स Wednesday को ब्लड सेक्रीफाइस के रूप में यूज करके क्रैकस्टोन को रिजरेक्ट करती है। थिंग ये बात Wednesday के फ्रेंड्स को बताता है और वे sheriff कैल्पिन को इन्फॉर्म करते हैं। क्रैकस्टोन Wednesday को स्टैब करता है और वहां से स्कूल की तरफ चला जाता है। गुडी वहां आती है और क्रैकस्टोन को परमानेंटली मारने का तरीका बताती है और Wednesday के मदर के दिए हुए एक टैलिसमैन से उसे हील करती है। Wednesday के वहां से निकलने पे रास्ते में टायलर हाई में ट्रांसफर होकर Wednesday पे अटैक करता है। तभी enid कंप्लीट वेयरवुल्फ में ट्रांसफॉर्म होकर हाइट से लड़ती है और उसे हरा देती है। Wednesday स्कूल पहुंचती है और क्रैकस्टोन और Wednesday के बीच में फाइट होता है। जब क्रैकस्टोन Wednesday को ओवरपावर कर रहा होता है तो बियांका उस पर पीछे से स्टैब करती है और मौका देखकर Wednesday आगे से उसके हार्ट में स्टैब करती है और क्रैकस्टोन परमानेंटली खत्म हो जाता है। तभी लॉरेल वहां एक गन लेके आती है, लेकिन यूजिन अपने बी से उस पर अटैक कर देता है। enid और Wednesday स्कूल पर वापस मिलते हैं और एक दूसरे को हग करते हैं। स्कूल जल्दी खत्म हो जाता है। Wednesday वीम्स के कैबिन में जाती है और उसके ना होने का दुख जताती है। जेवियर Wednesday को एक फोन गिफ्ट करता है। Later she finds out उसे कोई स्टॉक कर रहा है and this is all part of a bigger game. We also see Tyler morphing into a Hyde while being transported to a prison और यही सीजन वन खत्म हो जाता है। ओवरऑल ये शो काफी इंजॉयबल एंड फनी है। Jenna Ortega acted perfectly as Wednesday in this series. This show is very distinguished from other teenager show that we have these days. There are no unnecessary subplots with side characters. Has a fresh and unique story. The mixture of comedy and humor is maintained properly. We try to give you a proper understanding of the story in this video, but the show is most enjoyable when you actually watch it. It's a well-crafted series. No wonder it's getting the recognition and popularity. So that's it for now. If you like this video, make sure you hit the subscribe button and notification bell for keep getting the regular updates of our video. Until next time, it's goodbye.